Hello everyone and welcome back to the channel. देखिए, जैसा कि टाइटल और थंबनेल से देखकर आपने पहचान लिया होगा कि जो आज की वीडियो है वो किस टॉपिक के ऊपर रहने वाली है। फिर भी मैं आपको बता दूं तो आज की वीडियो जो है ना वो है किसके ऊपर, एक एडवर्टीजमेंट को लेकर जो कि न्यू पोस्ट हैं किसकी, कांस्टेबल की इन J and K police home department में, ठीक है। तो आपको पता ही है कि काफ़ी पहले से ये डिमांड थी और इस चीज़ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट थी ये चीज़, ठीक है। तो फाइनली जो jkssb है उसने क्या करा है, इन पोस्ट को लेकर एडवर्टीजमेंट जो है वो निकाल दिया है। अभी देखिए इस वीडियो में हम कंप्लीट देखेंगे किस तरह से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म होने वाली है, क्या फ़ी रहने वाली है, कौन कौन इसको भर सकता है, क्या एज रहने वाली है, वो सारा हम एक एक चीज़ करके यहाँ पर देखेंगे। चलिए मैं सबसे पहले आपको आगे यहाँ पर लेके चलता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आप देखिए पोस्ट हैं कितनी, वो है आपके पास चार हज़ार दो पोस्ट, इतनी चीज़ आप देखें। आगे आपसे मैं दूसरी अगर बात यहाँ पर शेयर करूँ तो वो आपके पास कौन सी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स की जो डेट है वो कब है, तीस सात दो हज़ार चौबीस। आज है कितनी, सतारह, ठीक है ना, आज है सेवनटीन जुलाई, ठीक है ना। मतलब आज से पूरे तेरह दिन बाद, पूरे तेरह दिन बाद आपने क्या करना है, इस एप्लीकेशन को आप ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसकी लास्ट डेट जो है ना वो है उनतीस आठ दो हज़ार चौबीस, मतलब पूरा आपको एक महीने का टाइम मिल रहा है, ठीक है ना। तो आप क्या कर सकते हैं, इसको भर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे अगर मैं आपसे बात करूँ यहाँ पर कि हाँ, डोमिसाइल आपके पास होना चाहिए, जम, जो jammu and kashmir यूटी के रहने वाले हैं उनके लिए ये सिर्फ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर कौन सी एज आप सबसे पहले देख लें, ठीक है। एज जो है ना इसको लेकर अब भी डिमांड वगैरह भी रख रही रखी जा रही है, देखते हैं आगे होता है क्या, बट फिलहाल आप यहाँ पे देख लें। ओपन मेरिट जो है उसकी जो मिनिमम कम से कम अठारह होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है ना वो अट्ठाईस होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं चलेगी ओपन मेरिट के लिए, ठीक है। मतलब उन नाइनटीन नाइन्टी सिक्स और दो हज़ार टू थाउजेंड सिक्स इनके बीच में उसकी एज होनी चाहिए, one one nineteen ninety six and one one two thousand six के बीच में होनी चाहिए। बाकी अब ये देख लें, एस सी की है अठारह से अट्ठाईस, सेम है, एस टी वन की भी सेम है, एस टी टू की भी सेम है, आर बी ए की भी वही है, ए एल सी आई बी की भी वही है, अच्छा ओ बी सी की वही है, देखिए सभी की वही है। हाँ, चेंज किसकी हुई है, देखिए जितने भी हैं ना जो चेंज हुई है मैं आपको वो बताता हूँ यहाँ पर चेंज किसकी है। देखिए एक तो जो इन सर्विस पुलिस पर्सनल, मतलब जो ऑलरेडी पुलिस में जो सर्विस कर रहे हैं, अगर वो करेंगे तो उनके लिए कितनी तीस साल है, ठीक है, अठारह से तीस साल। दूसरा अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट सर्विस या कंट्रैक्चुअल एम्प्लॉयमेंट, हाँ नहीं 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 इनके लिए अट्ठाईस है, ठीक है ना। एक सिर्फ इसके लिए जो पुलिस में ऑलरेडी हैं और दूसरा जो एस पी ओज जो है ना और दूसरे जो होम गार्ड्स हैं उनके लिए कितनी अठारह से लेकर चालीस साल तक है। ये चीज़ याद रखना। डेट उनकी देख ले एक एक उन्नीस सौ चौरासी लेकर एक एक दो हज़ार छः तक, ये एज है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लेकिन हाँ आप आगे आने वाले दिनों में हो सकता है, हो सकता है पॉसिबिलिटी है कि ये एज जो है इसको चेंज किया जा सके, ठीक है। चलिए और लास्ट हमारे पास कौन सी कि हर एक्स सर्विसमैन, उसके लिए एज के बारे में आपको बता दूं यहाँ पर कि एक्स सर्विसमैन की एज का क्या रहने वाला है यहाँ पर। देखिए वो हर वो इंसान जिसने मतलब एक्स सर्विसमैन जिसने सर्व करा है आर्म्ड फोर्सेस में, उसको करना क्या है, एक्चुअल एज, एक्चुअल एज जो होगी ना आपकी टोटल जो भी, ठीक है, उसमें अपने क्या करना है, माइनस करना है किसको, जो अपने सर्विस करी है, ठीक है ना, सर्विस वाली एज यहाँ पे लिखनी है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा, मतलब जो रिजल्ट आएगा ना, वो एज जो आपके पास होगी, वो जो आपके पास होगी उस एज को लेकर, उस एज को लेकर आपने क्या करना है, मतलब वो एज जो है और साथ ही साथ जो मैक्सिमम एज जो इन्होंने बताई है, ठीक है, इसको मिलाकर आपको तीन साल और एक्स्ट्रा मिलेंगे, ठीक है ना। मतलब अगर इन्होंने ये करी है कितनी, अट्ठाईस साल करी है, अट्ठाईस और तीन कितने, इकतीस साल हो गए, ठीक है ना। अब आपकी ये रिजल्टेंट जो है इकतीस से अगर कम हुई, ठीक है ना, ये रिजल्ट ये वाली आर वाली, ठीक है ना, तो इसका मतलब आप उसके लिए क्या है, एलिजिबल है, ठीक है। आई होप ये समझ आ गया होगा। लेकिन ये वाला जो है ना 2006 से बाद वाले जो इनका बर्न हुआ है वो यहाँ पर नहीं चलेंगे, ठीक है। 2006 से पहले वाले वाले ही यहाँ पर इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं, ओके। चलिए अब आपको मैं बताता हूँ यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। देखिए अलग अलग पोस्ट्स हैं तो अलग अलग के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अलग अलग मतलब क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर मांगी गई है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर मैं आगे चल कर बताता हूँ आपको, लेकिन उससे पहले आपको मैं यहाँ पर बता दूँ यहाँ पर फ़ी कितनी रहने वाली है, ठीक है ना। क्वालिफिकेशन मैं आपको बताता हूँ अभी आगे चल के। देखिए आज सात सौ रुपया रहेगा ओपन के लिए, ठीक है ना, हाँ। और दूसरा रहेगा किसके लिए, S C S T S T one, ये ए डब्ल्यू एस, ये सारा रहेगा, इसके लिए कितना छः सौ रुपया रहेगा, ठीक है। ऑनलाइन ही आपको ये सिर्फ भरनी है, ऑनलाइन के बगैर आप नहीं भर सकते, ठीक है, ऑनलाइन ही भरना है इसको, ठीक है, ऑफलाइन ही हो सकती है। और डेट एंड सेंटर को आप रहने दीजिए, ठीक है ना, ये तो जब भरेंगे आपको पता चल जाएगा। रिटन एग्जामिनेशन होना यहाँ पर पता ही आप सबको, ठीक है, पहले एग्जाम होगा उसके बाद आपके पास क्या होगा, ये इसमें आपकी फिर इसमें दूसरे टेस्ट वगैरह होने हैं, ठीक है, हाँ। तो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है ना, 0.25 के हिसाब से। एक क्वेश्चन अगर गलत हुआ तो उसमें 0.25 मार्क्स आपके कट जाएंगे, ठीक है। पाँच परसेंट आपको मिलेगा बोनस यहाँ पर किसके, एनसीसी जिनका सी सर्टिफिकेट है, जिनके पास बी है उनको तीन परसेंट और जिनका ए है उनको दो परसेंट मिलेगा, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की अगर बात करें यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आप देखिए, आप देखिए यहाँ पर हाँ, हाइट जो है वो कहते हैं मेल के लिए कितनी रहनी है, पाँच पाँच फुट और छः इंच तक रहने वाली मिनिमम जो है, ठीक है ना। चेस्ट की अगर बात करें तो ये बत्तीस है, और चेस्ट की अगर इसमें चेस्ट गिर्थ की अगर बात करें किसके लिए, अन, एक अनएक्सपेंडेड है एक एक्सपेंड है, ठीक है ना। मतलब ये आपके पास क्या है, एक सिंपल सा होना चाहिए, ये आप क्या करना है एक्सपेंड करके फिला फिलाना उसको, ठीक है। हाँ, फीमेल्स के लिए ये है, ठीक है, हाइट हाइट ही है सिर्फ, ठीक। रिलैक्सेशन इन फिजिकल स्टैंडर्ड, देखिए ये रिलैक्सेशन किसको मिलेगा, यहाँ पर जो गोरखा कम्युनिटी है और बोट ट्राइब जो है, ठीक है, इनको मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट की, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या होगा, आप दूसरा देखिए वो हो गया, मतलब इसके साथ दूसरा हो गया, और आपके पास कौन सा रेस जो करनी है आपने सोलह सौ मीटर लॉन्ग रेस होनी है, ठीक है ना, साढ़े छः मिनट में, ठीक है। उसके साथ पुशअप्स होने आपके पास बीस, ठीक है, टोटल मिला के चालीस आपने ऊपर नीचे होना, ठीक है। अब देखिए फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ये है, ठीक है, सो एक हज़ार मीटर साढ़े छः मिनट में, ठीक है ना, हाँ। और यहाँ पर ये चीज़ आपने करनी है, ठीक है ना, हाँ। शॉर्ट पुट फोर के जिस ये साढ़े चौदह फीट इन थ्री अटैम्प्ट। देखिए यहाँ पर क्या है, ये चौदह से लेकर अट्ठाईस वालों का है, ठीक है ना, चौदह से लेकर अट्ठाईस वालों का ये वाली चीज़ है, ठीक है। उसके बाद अलग अलग भी है, मैं बताता हूँ यहाँ पर special provisions relaxation in physical for ex एक्स सर्विसमैन के लिए अलग है ये, ठीक है ना। यहाँ पे आप देख ले, अगर वो तीस साल के हैं उस वक्त उनको साढ़े छः मिनट मिलेंगे, ठीक है ना, और ये बीस पुशअप है, ठीक है ना, ये आप देख लें आगे। उसी के साथ साथ अगर तीस से चालीस साल तक अगर वो होते हैं तो साढ़े सात मिनट मिलेंगे रेस में उनको, बाकी अगर चालीस साल से अबव हैं तो साढ़े आठ मिनट मिलेंगे उनको, ठीक है। ये सोलह पुशअप्स हैं और ये बारह हैं, ठीक है ना। लॉन्ग रेस एक हज़ार मीटर में उनको यही करना है, देख लें आप, ठीक है। और शॉर्ट पुट में आप देख लेंगे, ठीक है। चलिए अब आगे मैं आपको बता दूँ यहाँ पर एक और चीज़, हाँ हाँ syllabus जो है इसका अलग से निकलेगा तो वो भी आपको यहाँ इस चैनल पर, चैनल के ऊपर मैं आपको बता ही दूंगा, ठीक है। बाकी हाँ चलिए अब आगे आपको बताता हूँ, ये सारी चीज़ आपके पास होनी। हाँ हाँ यहाँ पर आगे चलते हैं, आगे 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 आगे, चलो आगे चलो आगे चलो आगे चलो आगे और चलो और चलो। हाँ ये चीज़ निकली है ना यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर बताना मैंने एक एक चीज़ करके, देखिए यहाँ पर देखिए किस तरह से इनका ब्रेकअप हुआ है। होम डिपार्टमेंट अगर बात करें ना तो कांस्टेबल जो आईआरपी में होंगे, ठीक है ना, उनकी जो देखिए अकेडमिक क्वालिफिकेशन मैं आपको बताने लगा हूँ, बाकी आपको ऊपर वो सेम ही है, कुछ ज़्यादा नहीं है आगे पीछे, ठीक है। ये टेंथ स्टैंडर्ड का है, ठीक है ना, मतलब दसवीं क्लास आपके पास होनी चाहिए अगर आपने इस फॉर्म को भरना है। एसडीआरएफ के लिए आपने भरना है तो उसमें आपके पास टेंथ स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कांस्टेबल टेली कम्युनिकेशन में अगर आपने भरना है ना तो उसमें आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए, लेकिन साइंस के साथ, याद रखना ये, इसलिए मैंने कहा था अलग अलग, ठीक है। आगे आप देखें फोटोग्राफ के लिए, फोटोग्राफर के लिए अगर आप भरेंगे तो ten plus two with science along with क्या है ये, along with six month computer course होना चाहिए, ये भी आप चीज़ रखना। वीडियोग्राफी इसमें आप मतलब अच्छे होने चाहिए, ठीक है। हाँ जी, आगे अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या है ये कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव जम्मू डिवीज़न के लिए ये, ठीक है ना, अकेडमिक क्वालिफिकेशन मतलब इसमें टेंथ है, याद रखना है, ठीक है। उसी तरह से अगर आप देखेंगे यहाँ पर क्या है, आ, कश्मीर डिवीज़न कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव की अगर बात करें तो इसमें भी टेंथ है, एक ही चीज़ को छोड़कर, मतलब टेलीकम्युनिकेशन वाला जो है ना उसमें ट्वेल्थ है, ठीक है, टेन प्लस टू, ओके। बाकी सभी में क्या है आपके पास, आ, हाँ एक फोटोग्राफर भी है, फोटोग्राफर के लिए भी आपको टेन प्लस टू ही चाहिए, ठीक है, फोटोग्राफर के लिए और दूसरा टेलीकम्युनिकेशन के लिए टेन प्लस टू, ठीक है। हाँ फोटोग्राफर के लिए आपको छः महीने का डिप्लोमा भी चाहिए उसमें कंप्यूटर वगैरह के लिए, ठीक है, कंप्यूटर का हो, ठीक है। अब देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की अगर बात करें तो ये आपके पास है, ये यहाँ पर आप देख लें, अभी मैंने ऊपर बताया भी है, ठीक है ना, मेल कैंडिडेट्स के लिए है, फीमेल नीचे है, ठीक है। अब देखिए स्पेशल, हाँ एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर क्या है ये, ये जो आप देख लें यहाँ पर, ठीक है, ये अभी हमने ऊपर बात कर ही ली है, वही है सेम है, ठीक है। अब देखिए सिलेक्शन आपके पास कैसे होना है, रिटन टेस्ट होना है, फिर फिजिकल स्टैंडर्ड, मतलब physical standard test and physical endurance test and endurance test जो है ना एक ही दिन होता है, वो आपके पहले वो हाइट वगैरह जो दूसरा दूसरा मेजर करना है वो करेंगे, उसके बाद आपके पास क्या होगी, या दो दिन लगते हैं वो, ठीक है ना, तो उसके बाद रेस वगैरह होती है, ठीक है ना, वो यही है। लेकिन उससे पहले आपके पास कौन सा रिटन टेस्ट है ये, ठीक है ना, और जैसा ही होगा तो उसके बारे में आपको जानकारी ज़रूर मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक है ना। बाकी अगर आपने कुछ भी पूछना है इसके रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, ठीक है ना। हो सकता है मैं यहाँ पर कुछ चीज़ आपको बताना भूल गया हूँ, ठीक है ना, बट मैंने तो पूरी कोशिश की है कि कम टाइम में आपको पूरी चीज़ आप तक पहुँचा दूँ, ठीक है, फिर भी छूट जाता है कभी कभार, ठीक है ना। तो आपके मन में जो भी सवाल है ना आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, तो मैं आपको वो चीज़ बता दूंगा, ठीक है ना। हाँ, आ, किसी भी कैटेगरी से हैं आप, किसी भी कोई सर्विस कर रहे हैं, आप एक्स सर्विसमैन हैं, आप एस पी ओ से हैं, किसी भी आप में हैं, इन सर्विस कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्चुअल हैं, किसी में, किसी भी आप चीज़ में हैं, कोई भी आपको डाउट है तो इससे रिलेटेड आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो आपको उसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। बाकी हाँ, ऐसी ही जानकारी के लिए, ऐसी update के लिए, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के लिए, जॉब्स के लिए, वैकेंसीज के लिए, पोस्ट के लिए आप इस चैनल पर जुड़ जाएं। अगर आप उससे आप अपडेटेड रहना चाहते हैं, ठीक है ना, अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही notification आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो आपको मिलते रहें तो फिर आप जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। और हाँ, वीडियो अगर आपको ये वाली अच्छी लगी है तो लाइक भी ज़रूर कर दें यार, ठीक है ना। बाकी हाँ चलिए, बाकी वीडियो को यहीं पर करते हैं stop. Take care, good bye.